हाँ गुड मॉर्निंग class-8, ध्यान दो बाबू। आज हम लोग नेक्स्ट इसमें जो बचा हुआ है रेस्ट है आ, आ, उसको हम लोग कर लेंगे। Relationship between the two houses of the parliament. इसमें देखो, आ, इसमें भी एक अगेन एक छोटे से पॉइंट से चालू कर रहा है कि डिस्कस करने के लिए इसमें दे रहा है कि discuss your views on the latest budget pass in the parliament. तो हाल फिलहाल में देखा जाए तो अभी रिसेंट में तो कोई बजट नहीं है, बजट का सेशन अभी जस्ट आने वाला है। आ, साल दर साल जो बजट बजट हमारा पेश होता है, और ये फरवरी मार्च में पहले बजट पेश हुआ करता था, लेकिन जब से ये मोदी जी सरकार में आए हुए हैं तब से इसका एक पार्टिकुलर डेट है, एक और दो फरवरी को बजट पेश होता है, जिसमें रेल बजट था और ये आम बजट था। लेकिन अब रेल बजट को भी ना आम बजट में ही मर्ज कर दिया गया है, यानी कि एक जो बजट पेश होता है तुम्हारा एक फरवरी को, वही बजट माना जाता है। तो उस पर डिस्कस करना है, तो डिस्कस का संदर्भ ऐसा है कि प्रीवियस ईयर का जो है, आप लोग किताब तो हाँ ध्यान दो, तो इसमें बजट का तो प्रीवियस ईयर का बजट आपको रिकॉल करना मुश्किल है। आ, मैं इसके लिए कन्विंस करूँगा कि अगला जो बजट आने वाला है ना, उस बजट को देख लेना। एक फरवरी को बजट पेश होता है हर साल, ठीक है। और उसी तरीके से राज्यों में भी हमारा बजट पेश होता है, लेकिन हम यहाँ पर यूनियन गवर्नमेंट पढ़ रहे हैं, चूँकि पार्लियामेंट्री सिस्टम का जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके बारे में पढ़ रहे हैं, तो सेंट्रल बजट के बारे में ही यहाँ पर जिक्र करना है। इसके बाद में दे रहा है कि find out latest bill pass in parliament. तो इस पर तो पिछले क्लास से लगातार हम लोग चर्चा कर रहे हैं। सबसे रिसेंट में और सबसे हाल फिलहाल में जो बिल पास हुआ है वही तुम्हारा कृषि बिल है, जिस पर पूरे देश में बवाल मचा हुआ है। वो एक्चुअली सितंबर में जब तुम्हारा मानसून सत्र का ये हुआ था कोरोना में, एक दिन के लिए मात्र पार्लियामेंट सेशन आहूत की गई थी, उसी में ध्वनि मत से उसको पारित कर दिया गया था, जिस पर विवाद बढ़ा हुआ है। तभी हाल का तुम्हारा बिल पास हुआ वही है पार्लियामेंट में। तो इसके बारे में कह रहा फाइंड आउट करने का, तो तो इस पर जिक्र ऑलरेडी हो ही चुका है बहुत सारी बातों को लेकर के ऐसा। तो अब आते हैं ना हम लोग टू दी पॉइंट. ये सब आपका काम है, थोड़ा सा इसको आ, सीखेंगे, जानेंगे। जानने का सबसे बेस्ट आइडिया है, मैं बार बार कन्विंस कर भी रहा हूँ, न्यूज़पेपर पढ़ो, न्यूज़पेपर पढ़ने की आदत आपको डालनी चाहिए। चौबीस घंटे में आधा घंटा न्यूज़पेपर के लिए और अपनी समझ विकसित करने के लिए निकालना कोई मुश्किल काम नहीं है। और आप आधा घंटा प्राइम टाइम कोई नेशनल न्यूज़ देख लो, खास करके जी न्यूज़ अगर आप देखें तो बेहतर होगा, या उसी तरीके का कोई एक अच्छा स्टैंडर्ड न्यूज़ चैनल जहाँ भी आपको जो सूट करता हो, मतलब एक प्राइम समय में देखना उचित है। सात बजे के आसपास में भी प्राइमली न्यूज़ आता है शाम वाला, और एक लेट नाइट जब हम आ, सोने की स्थिति में होते हैं तो उसके जस्ट एक घंटे पहले, आधा घंटा पहले तुम्हारा नौ बजे से प्रारंभ होता है, जिसमें मैंने प्रायः देखा है रेटिंग सबसे बेहतर तुम्हारा डीएनए का रहा है, डेली न्यूज़ एनालिसिस। बहुत ही जिम्मेवार और अच्छे पत्रकार हैं हमारे सुधीर चौधरी, और अच्छी प्रिपरेशन के साथ आते हैं, है ना, और काफ़ी ऑथेंटिसिटी से भरा हुआ उनका न्यूज़ रहता है। तो आप उसको देखेंगे तो आपका ज्ञान विकसित होगा और आपको सिविकल नॉलेज विकसित होगी अच्छे ढंग से, ठीक है। तो आते हैं हम लोग on topic, to the point, relationship between the two houses of the parliament. As usually you can see that uh, theoretically speaking the Lok Sabha and Rajya Sabha enjoy equal powers, but we cannot overlook the fact that the Lok, uh, Lok Sabha represents the people in the election uh, by the people, and on the other hand the Rajya Sabha represents the state uh, of the Union, Indian Union, and its members of elected indirectly by the members of a state legislative assembly, and they never have to guard the people. In such a situation, uh, it is but a natural and the Lok Sabha is given an upper hands uh, in almost all matters concerning the parliament. We shall discuss their relation as under. इसमें दे रहा है कि ऐसे सैद्धांतिक तौर पर तुम्हें बताया और समझाया गया है, और कहीं ना कहीं सच्चाई है ये भी कि पार्लियामेंट दोनों एक ही जैसे काम करती है, लोकसभा और राज्यसभा होता है, लेकिन इसकी चुनाव की प्रक्रिया थोड़ा सा अलग ढंग की है। जैसे कि लोकसभा का जो तुम्हारा इलेक्शन होता है उसको हम लोग जनरल असेंबली आम सभा का चुनाव कहते हैं, आम चुनाव कहते हैं देश का, जहाँ पर जनता डायरेक्ट अपने प्रतिनिधियों का चुनाव करती है। जबकि राज्यसभा में जो भी मेंबर सदस्य चुन करके जाते हैं उनकी जो हमारी इलेक्शन की प्रक्रिया हमारी होती है ये इनडायरेक्ट तौर पर होती है। इसके बाद में तुम देखोगे कि वो डिजॉल्व नहीं होता है हमारा, और उसमें हर दो साल पर टेन्योर बदल जाता है, ये दो साल पर रिन्यू हो जाते हैं मेंबर्स। और जो इलेक्टेड हमारी गवर्नमेंट होती है वो लोकसभा के प्रति रिस्पॉन्सिबल होती है, और जैसे ही लोकसभा डिजॉल्व होती है, या बीच में डिजॉल्व हो जाए या अपने फाइव ईयर टर्म्स को पूरा करके डिजॉल्व हो जाए, उसके साथ में सरकार भी स्वतः हमारी समाप्त हो जाती है, है ना। ऐसे आइडियल कंडीशन में पाँच साल का टेन्योर होता है, पाँच साल के बाद में वो स्वतः डिजॉल्व होती है, लेकिन आ, किसी न किसी कारणों से if and buts वाली कंडीशन होती है, कभी ऑर्डिनरी मेजोरिटी के आसपास में सरकार नहीं रहती है, या किसी आ, ये इम्पोर्टेंट मुद्दे पर आ, सरकार अगर अविश्वास का सामना करता है, नो कॉन्फिडेंस मोशन जिसको हम लोग कहते हैं, उसको फेस करना पड़ता है। अगर वो अविश्वास प्रस्ताव में आ, सरकार फेल हो जाती है, है ना, तो उसे हाँ, उसे आ, है ना बीच में ही डिजॉल्व करना पड़ता है। तो ये उसमें बताने का प्रयास कर रहा है कि सैद्धांतिक तौर पर देखने में तो ज़रूर लगता है कि हायर असेंबली हमारी राज्यसभा होती है, लेकिन मैक्सिमम पावर्स ऑफ इंटरटेन जो है हमारा लोकसभा ही करती है। और सदस्यों की हैसियत, सदस्यों की योग्यता, सदस्यों की काबिलियत, सदस्यों के काम करने के तरीके, इवन सीओसी का गठन, इस सब में पार्लियामेंट के जो दोनों सेशन हमारे होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा, दोनों के सदस्यों की अहमियत हमारी बराबर होती है। थोड़ा सा डिफरेंसेस है हमारा, different over the legislative matters. जैसे इसमें दे रहा है कि जो कानूनी और विधायी प्रक्रिया हमारी होती है उसमें क्या डिफर होता है। तो there are rules are necessary for the general wellbeing and the happiness of the people, and when the government may make such rules for the proper functioning we call them them laws. ये कह रहा है कि जो भी कुल कोई बिल पास होता है, कल भी मैंने बोला था कि ऐसा नहीं है कि सरकार जो है आ, इसके पीछे की सरकारें बहुत ज़्यादा जनता के प्रति आ, मतलब आ, क्या कहते हैं विचार करती थी या डेडिकेटिव थी, समर्पित भाव से काम करती थी, और पिछले चौदह से जो सरकार बन के आई है मोदी जी की, ये जनता को तबाह करने के लिए बार बार बिल और जो लॉ एंड एक्ट लाते हैं। जो कोई भी कानून आता है उसका और इसका एकमात्र मकसद हमारा होता है वहाँ के देश के नागरिकों को खुशहाली लाना, उस वहाँ के देश के लोगों की नागरिकतों की नागरिकों की खुशहाली लाना, उसके जीवन में तरक्की लाना, उसकी इनकम बढ़ाना, उसके डेवलपमेंट को सिक्योर करना, है ना। और वही जब एक प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने के बाद में जब उसको एक्ट में परिवर्तित कर दिया जाता है तो वही तुम्हारा देश के लिए हमारा कानून बन जाता है। अ, हाँ, तो ध्यान दो इसमें। तो ऐसा आ, ये वेलफेयर के संदर्भ में ही ना कोई लॉ एंड एक्ट का जो हमारा फॉर्मेशन होता है, और वर्तमान में जितने भी मतलब क्या कहते हैं तुम्हारे बिल आए हैं एक्ट में जो कन्वर्ट हुए हमारे, अब जैसे कि एग्जांपल के तौर पर जीएसटी और अभी हाल फिलहाल में तुम्हारा ये कृषि बिल को ही ले लो, तो आ, ये एक तुम्हारा जीएसटी तुम्हारा 98 का है, तो 98 में ठीक था कि अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी, इसके प्रपोजल को लाया गया, उस पर बात बढ़ाने की बात हुई थी हमारी। तो पीछे की जो सरकारें थी, आई थिंक जैसे 2004 से 14 के बीच में जो डॉक्टर मनमोहन सिंह और सोनिया सिंह सोनिया गांधी के जो सरकार था हमारा, ये लोग भी तो उस पर काम किए। तो ये केवल कह देना कि आ, ये गब्बर सिंह टैक्स है तो इसे थोड़े ना मुक्ति मिल जाएगी।
ये पूरा वर्ल्ड के एक सिनारियो के स्टडी करने के बाद में हुआ है। डॉक्टर मनमोहन सिंह कोई ऐसा तो नहीं है कि जनसामान्य व्यक्ति हैं, अर्थशास्त्री रहे हैं, वर्ल्ड बैंक में उनकी भूमिका रही है, आईएमएफ में भी बहुत दिन तक वो चेयरमैन रहे थे, कितने सारे वेस्ट के यूनिवर्सिटीज़ वगैरह में वो एज अ प्राध्यापक भी रह चुके हैं। भारत में भी बहुत सारे जगहों पर अर्थशास्त्र के एक बहुत अच्छे जानकारों में उनकी गिनती होती है। लिबरल इकोनॉमी को फॉर्म करने में भारत में उन्हीं की सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन हमारी रही है। तो केवल जनमानस के है ना उद्वेलित करने के लिए, उसके भावनाओं को भड़काने के लिए अगर अपोजिशन गलत तरीके का स्टैंड अपनाती है तो ये दुर्भाग्यपूर्ण है। या इवन 2002 में जो एम स्वामीनाथन का रिपोर्ट आया, इस पर सोनिया गांधी, राहुल गांधी और तमाम प्रकार के ऐसे बड़े कांग्रेसी लीडर्स भी ना इस पर सहमति जब जता चुके हैं और 10 साल में बहुत हद तक कवायद इस पर की भी गई है कि कैसे किसानों के जीवन को आत्मनिर्भर बनाया जाए और इसको देश में इम्प्लीमेंट करने के लिए जो कानूनी प्रक्रियाएँ हमारी होती है, फॉर्मेशन का जो चल चुका है। ये तो केवल ये है ना कि इतने हिम्मत वाले फैसले केवल मोदी के झोली में आ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये सब जितने भी बिल है वो चंद मुट्ठी भर लोगों के विकास के लिए है और सारे लोग उससे बर्बाद हो जाएंगे। ये मिला जुला करके बैलेंस है। हाँ, इसका अब ये देखना होगा कि जो भी कानून हमारे बन रहे हैं, चाहे जीएसटी हो, चाहे तुम्हारा कृषि बिल हो, चाहे कोई अन्य जो है हमारे अधिनियम हमारे भारत के द्वारा बनाए जा रहे हैं, भारत सरकार के द्वारा बनाए जा रहे हैं, इसका इम्प्लीमेंटेशन ज़मीन पर अच्छे ढंग से होना चाहिए। इसके लिए टॉप क्लास के जो हमारे ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, जैसे एज फॉर एग्जांपल जिला में जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होते हैं हमारे, डीडीसी होते हैं, एसडीएम होते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर होते हैं, और राज्य की जो सरकारें होती है वो थोड़ा सा अपनी नैतिक जिम्मेवारी को समझे, है ना, और इसको अगर ज़मीन पर लागू किया जाए तो एक बेहतर रिजल्ट हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। तो इसमें दे रहा है the parliament makes law and all the subject listed to the union and the concurrent list. इस तरीके से केंद्र की जो सरकारें हमारी होती है संघ सूची के विषय में जो संतानवे विषय हमारे हैं उस पर, और फोर्टी सेवन विषय जो हमारे कंकरेंट लिस्ट का होता है उस पर ये कानून बनाने का काम हमारी करती है भारत की सरकार। And when the process of the law making of the same of the centre and the state, ये प्रक्रिया समान रूप से चलती है दोनों जगह पर, राज्य और केंद्र दोनों पर समान रूप से लागू होती है। And when a suggested law is introduce it is called a bill. Bill मतलब एक मसौदा हमारा होता है, एक एग्रीमेंट होता है। जब कोई भी अधिनियम और लॉ बनता है ना, उस पर राष्ट्रपति की सहमति का होना अनिवार्य है, सिग्नेचर और मुहर का होना जरूरी है। उसके पहले जो हमारी एक अंडरस्टैंडिंग होती है, एक समझ विकसित करने का किस प्रकार के कानून हमारे हो सकते हैं, जब तक वो तुम्हारा दोनों पार्लियामेंट से पास नहीं होता है, उस पर प्रेसिडेंट का सिग्नेचर और मुहर नहीं लगता है, तब तक वो तुम्हारा बिल रहता है, है ना। एग्रीमेंट एक तरीके की हमारी होती है, उसमें अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने की बात हमारी होती है, तो उसको हम लोग बिल कहते हैं। और यही बिल जो तुम्हारा है एक्ट में परिवर्तित हो जाता है after then passing in the parliament. जैसे पिछले दिनों तुम्हारा सी ए ए का मैटर जो था तुम्हारा, जिसको हम लोग बोलते हैं सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, तो ये एक तरीके के बिल था, एक तरीके से समझो कि सी ए बी था जो ये एक्ट बनने के बाद में सी ए ए हो गया। So there are three readings of the bill and first is the state of introduction where the main and the objective of the bills is introduced by the minister of the members and house gives its approval to the printed copy of the, uh, circulated among the members of the parliament. Uh, in the second stage, the objective of the bills are discussed one by one, and, uh, then it is passed to the third stage in which the bill is, uh, either passed or rejected as a whole. If the bill is passed, it's sent to the other houses where the same procedures is adopted again, and here is it is passed. It's sent to the president for the approval. After the assent, it becomes a law. इसमें दे रहा है कि तीन फेज में प्रक्रिया हमारी पूरी होती है। पहला हमारा होता है रीडिंग, जैसे कि मान लो कि कृषि बिल में जो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ों का जो जिक्र किया गया है, ए पी एम सी का और एम एस पी का और इसेंशियल कमोडिटी एक्ट का, तो इसका एक छोटा सा आ, मतलब एक ड्राफ्टिंग तैयार करके ना हर एक मेंबर्स को ना हर एक पार्लियामेंट में उसको दी जाती है कि विचार करने के लिए कि ये एक खास प्रकार का बिल है, सरकार इस पर तैयार हो कर रही है, इसको देश में लागू करने की प्रक्रिया है, कानून बनाने की बात हो रही है हमारी। तो उस पर सारे पार्लियामेंट्स के मेंबर उस पर समझने का प्रयास करते हैं कि ये कितना सही है, क्या है। उस पर अगर कोई पेच आती है तो अगली प्रक्रिया सेकेंड स्टेज में होती है कि उस पर डिस्कस हमारा होता है वन बाई वन, एक एक पॉइंट पर। जैसे मान लो कि 545 सदस्य हैं लोकसभा में और 250 सदस्य हमारे राज्यसभा में हैं, उसमें मान के चलो कि अपोजिशंस या अदर राजनीतिक पार्टियों के जो हमारे मेंबर्स होते हैं, अगर उनको कोई किसी बात पर अगर मतभेद है तो सरकार इसके लिए ना डिस्कस करने के लिए तैयार रहती है। उसके संबंधित मंत्री उस पर जवाब देते हैं या उसके जो डिप्यूटेड मतलब मिनिस्टर्स हमारे होते हैं उस पर जवाब देते हैं। इवन उस पूरे कंप्लीट डिस्कशन सेशन में हमारे पार्टी अपोजिशंस लीडर जो होते हैं हमारे या सदन के नेता यानी कि जो प्राइम मिनिस्टर वगैरह हमारे होते हैं, वो सब उसमें भाग लेते हैं, है ना। और इसके बाद में थर्ड प्रक्रिया हमारी होती है उस बिल को पास कराना। पास करने के दो तीन तरीके हमारे होते हैं, जिसमें एक ध्वनिमत होता है। जैसे मान लो कि कोई ऐसा ऑर्डिनरी बिल हमारे हैं जिस पर सहमति कॉमन है तो उसको ध्वनिमत से भी पारित कर लिया जाता है। जैसे कि स्पीकर पूछते हैं कि इस बिल के पक्ष में कितने लोग हैं, तो पार्लियामेंट से लोग आवाज़ निकालते हैं, मेज़ थपथपाते हैं कि हम हैं, हम ऐसे कुछ करके। तो जिसकी ध्वनि ज़्यादा होगी उसके आधार पर भी उसको तय कर दिया जाता है, इसको ध्वनिमत हम लोग कहते हैं। और एक हमारा वोट कास्ट किया जाता है कि उस पर कास्ट किया जाए। तो देखो ये पिछला जो कृषि बिल था ना, सितंबर में जो दोनों सदनों में पास। अब देखो दोनों सदनों में पास होने की क्राइटेरिया ये है कि लोकसभा में तो मोदी और जो भी उनके मंत्रिमंडल के सहयोगी और भारतीय जनता पार्टी के जितने भी एलाइज पार्टनर हैं उनके पास में पर्याप्त संख्या बल है, दो सौ बहत्तर तो मिनिमम चाहिए और दो दो सौ बयासी तुम्हारे अलग अकेले बीजेपी को है। इसके बाद में और भी उसके अलाइज पार्टनर हैं हमारे जो उसके साथ सरकार में बैठे हुए हैं, जैसे तुम्हारा लोक जनशक्ति पार्टी बिहार से है, जनता दल यूनाइटेड बिहार से है, नीतीश कुमार की पार्टी, और एक तुम्हारी पार्टी पंजाब की थी शिरोमणि अकाली दल, है ना, एक पार्टी उसमें शिरोमणि अकाली दल। तो तुम लोग को पता होना चाहिए लॉकडाउन के संदर्भ में अगर न्यूज़ व्यूज़ देखते हो तुम लोग तो उसमें एक शिरोमणि अकाली दल के जो प्रमुख है प्रकाश सिंह बादल, उनकी ये डॉटर इन लॉ है, बहू हैं हरसिमरत कौर, जो केंद्र में मंत्री भी थी हमारी इसके मोदी मंत्रिमंडल में। लेकिन इसी कृषि बिल पर उन्होंने अपनी नाराज़गी व्यक्त किया सरकार में रहते हुए कि ये जो एमएसपी का जो मैटर है और एसीएमपी एपीएमसी का जो मैटर है, मतलब बाजार समिति को बहाल रखें और मिनिमम सपोर्टिंग प्राइस को भी ना सिक्योर रखने का प्रयास करें। क्योंकि देखो पंजाब और हरियाणा की पूरी जो राजनीति है किसान और उसके आसपास के मतलब लोगों को ऊपर ही डिपेंड करता है, क्योंकि किसान पंजाब के काफ़ी समृद्ध हैं और पावरफुल हैं, और हरित क्रांति में उन्हीं पार्टिकुलर रीजन्स को ना खाद्यान्न उत्पादन के लिए टारगेट किया गया था स्वामीनाथन के द्वारा, जो छियासठ में हमारा हुआ था। तो वहाँ की पूरी राजनीति एमएसपी और एपीएमसी के आसपास में घूमती है। तो इसमें तमाम अच्छाइयाँ होने के बावजूद भी तुम लोग देखोगे कि इस पर जो विरोध प्रदर्शन हो रहा है, जो दिल्ली में बाईस पच्चीस दिन से जो किसान लोग बैठे हुए हैं, उसमें ज़्यादातर तुमको पंजाब और हरियाणा के लोग मिलेंगे। तो हरियाणा के और पंजाब की जो राज, राजनीतिक पार्टियाँ हमारी थी, जिसमें हरसिमरत कौर का भी नाम तुम्हारा है, शिरोमणि अकाली दल का, तो ये लोगों को मुनासिब नहीं लगा कि हमारे लोगों की बात नहीं सुनी जा रही है, तो चूँकि उनको वोट भी लेना है कुछ दिनों के बाद में, तो वो संगठन पार्टी से वो हमारे बाहर हो गए। तो उनके बाहर हो जाने से भी कोई सेहत पर असर नहीं पड़ने वाला है। और रही बात बिहार से ही तुम्हारा नीतीश कुमार का, जेडीयू वगैरह का, तो ये लोगों ने सपोर्ट किया उसको कि ये तो ऑलरेडी 2010-12 में यहाँ पर और ये ये कृषि बिल काम कर रहा है। तो लोकसभा में तो कोई बाल बाका नहीं कर सकता, हर एक बिल आसानी से पास हो जाती है। रहा पेच तुम्हारा राज्यसभा में, तो राज्यसभा में भी बहुत सारे जोड़ तोड़ की प्रक्रियाओं को अपना करके किसी तरीके से वहाँ पर पास करा लिया जाता। तो यहाँ जो अपोजिशंस है ना, कांग्रेस वगैरह, कृषि बिल में जो आग में घी डालने का लोग काम कर रहे हैं, ये लोग कह रहे हैं कितना इंपॉर्टेंट बिल है, पैंसठ परसेंट देश की आबादी हमारी किसानों की है, गरीबियों की है, गांव में रहने वाले लोगों की है, जिसका रोजी रोटी जो तुम्हारा कृषि बिल से जुड़ा हुआ मैटर है। और ये इतना इम्पोर्टेंट बिल को ना इस पर कोई डिस्कस हुआ, ना ही इस पर वोटिंग हुई, और आनन फानन में केवल इसको पारित करा दिया गया। तो ये हवा फैलाया जा रहा है। तो मोदी सरकार इस पर भी तैयार हो गई है कि नेक्स्ट पार्लियामेंट सेशन जब हम लोग बुलाएँगे उस पर हम डिस्कस कर लेंगे, उस पर हम वोटिंग भी करवा लेते हैं। जिस बात का संदेह आप लोगों को है, किसी भी तरीके से आप तैयार होइए और देश की समृद्धि में आप भागीदार बनिए। तो ये डिस्कस एंड जो वोटिंग की प्रक्रिया हमारी थी, ये वहाँ के स्पीकर लोग तय करते हैं लोकसभा में कि ये वोट के लायक है, बिल नहीं है, इस पर असहमति है नहीं है, डिस्कस होगा नहीं होगा, ये सब कुछ तय करेंगे। और संसदीय कार्य मंत्रालय भारत सरकार द्वारा इस पर सब मिल बैठ करके निगोशिएट करते हैं लोग और इसको सॉल्व करने का हमारा प्रयास किया जाता है। और जब ये बिल हमारा पास हो जाता है लोकसभा से और राज्यसभा से, तो ये जाता है तुम्हारा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, यानी कि भारत के जो हमारे राष्ट्रपति होते हैं, और ये प्रेसिडेंट जो हमारे होते हैं उस पर अपनी सहमति व्यक्त करते हैं। आ, हो सकता है कि किसी खास पार्टिकुलर पॉइंट पर उनको अगर दिक्कत भी हो तो वो कैबिनेट ऑफ काउंसिल को चौदह दिनों तक के लिए विचार करने के लिए वापस भेज सकते हैं। लेकिन अगर कैबिनेट ऑफ काउंसिल दोबारा फिर उसी बिल को अगर राष्ट्रपति के पास भेजता है तो कोई विशेष उनके पास में अधिकार नहीं है, केवल सिग्नेचर करना ही पड़ेगा, मुहर लगाना ही पड़ेगा। एक पॉकेट वीटो है जो रेयर एक बार ज्ञानी जैल सिंह ने यूज किया था, वो रेयर कंडीशंस में कभी-कभी अध्यादेश और कानूनों को रोकने का शक्ति हमारे राष्ट्रपति के पास में है, लेकिन उसके लिए आपके पास में एक मजबूत तर्क होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन उस उस वीटो का बहुत बार प्रयोग नहीं हुआ है, तो बहुत ज़्यादा प्रभावी नहीं माना जाता है। और ऐसे भी एक चीज़ है कि जो सरकार देश में चल रही होती है, पार्लियामेंट में जिसकी मजबूती हमारी होती है, जो सरकार में बैठा हुआ रहता है लोकसभा में, चूँकि राष्ट्रपति का जो चुनाव हमारा होता है इनडायरेक्ट तौर पर यही इलेक्ट्रल कॉलेजेस होते हैं जहाँ पर इलेक्टेड हमारे एमपी होते हैं और इलेक्टेड हमारे एमएलए उसमें भाग लेते हैं। तो संख्या बल जिसका ज़्यादा होगा स्वाभाविक वही सरकार में होगा। तो प्रायः देखोगे कि जो सरकार देश में चल रहे होते हैं ना, उन्हीं के राष्ट्रपति भी होते हैं। जैसे पिछले दिनों दो हज़ार चार में जब हमारे डॉक्टर मनमोहन सिंह देश के प्रधानमंत्री थे, उस समय तुम्हारा प्रतिभा देवी सिंह पाटिल बनी, जो कांग्रेस कांग्रेसी थी। इसके बाद में दूसरे टेन्योर में तुम्हारे 2014 वाले समय में इनको ये क्या कहते हैं, प्रणब मुखर्जी वो बनाया गया था, वो भी कांग्रेसी थे। लेकिन जब बीजेपी सरकार में आई तो मौका मिला, तो ये हमारे पहले ऐसे राष्ट्रपति हैं जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कैंडिडेट बनाए गए थे, रामनाथ कोविंद जी, है ना। तो वो उसमें कंट्राडिक्शन बहुत कम ही रहता है। ऐसा नहीं होता है कि राष्ट्रपति जो होता है कोई अलग विचार लेकर के आए या कुछ उस पर सहमति वगैरह बनाने का प्रयास करें। और ऐसे भी तुम्हें पता होना चाहिए कि रियल एग्जीक्यूटिव पावर एंटरटेन करना ज़्यादा तुम्हारा पीएमओ और पीएम के सीओसी के पास में हमारा सुरक्षित होता है।
तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा कंट्राडिक्शन हमारा नहीं होता है। अब रहा बात बिल के बारे में, तो बिल दो प्रकार के हमारे होते हैं, एक ऑर्डिनरी बिल होता है, दूसरा हमारा मनी बिल होता है। तो ऑर्डिनरी बिल में तो सब कॉमन आ जाते हैं, जितने भी सब बिल होते हैं सब ऑर्डिनरी में आ जाते हैं, ठीक है ना। और ये parliament must bypass the both of the houses, ये दोनों हाउसेज से पास कराना बहुत ज़रूरी होता है, लोकसभा में भी और राज्यसभा में भी। लेकिन जो मनी बिल हमारा होता है, in case of the money the Rajya Sabha has been given virtually no powers, इसको कोई पावर नहीं है, ये केवल मनी बिल हमारा लोकसभा में ही पारित होता है। अब money bill can originate only in the Lok Sabha. When any money bill is passed by the Lok Sabha, the Rajya Sabha has no power whatsoever to make any changes it against uh, the will of the Lok Sabha. It can at the most delay of the money bill by sitting over the uh, 14 days, and after the expiry of the period the bill is uh, support, uh, supposed to have been passed by the Rajya Sabha and now can be sent for the president signature. जो सामान्य बिल हमारे होते हैं ये तुमको ये किसी भी सदन में पहले लाया जा सकता है, राज्यसभा में भी आ सकता है, लोकसभा में भी आ सकता है। लेकिन जो मनी बिल हमारा होता है ये केवल और केवल हमारा ओरिजिनेट हो सकता है लोकसभा में, और ये राज्यसभा केवल चौदह दिनों तक उस पर सहमति के लिए ले जा सकती है, और कहीं चौदह दिनों तक उसने कोई भी उस पर विचार नहीं दिया, समथिंग कुछ भी नहीं किया, तो समझा जाता है कि वो बिल तुम्हारा स्वतः पारित हो गया और ये सीधे तुम्हारा सिग्नेचर के लिए चला जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास में, उस तरीके से हमारा पास हो जाता है। नेक्स्ट है control over the executive. The union parliament exercise to control over the union government in a number of the way. Both of the house of the parliament has equal right to the asking questions to the bringing the various kinds of the motion against the government. ये दोनों को समान पावर तुमको मिला हुआ है। And but the again the Lok Sabha has the real say. The council of minister is primarily, है ना, and responsible to the Lok Sabha, and the vote of the no confidence passed in the Rajya Sabha does not oblige the government to resign, but a similar vote passed in the Lok Sabha makes obligatory for the government to quit. अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन लोकसभा में तुम्हारा लूज कर जाती है सरकार, तो उसको सिवाय इस्तीफा देने का और कोई विकल्प नहीं है हमारा बच्चा। लेकिन पिछले बहुत दिनों से देखा जाए 2008 में भी एक तुम्हारा नो कॉन्फिडेंस मोशन की स्थिति पैदा हो गई थी। ये जो हमारा न्यूक्लियर डील हुआ था अ, अमेरिका के साथ में, उस पर भी तुम्हारा मनमोहन सिंह जैसे मतलब एक वीकेस्ट प्राइम मिनिस्टर उनको माना जाता है, अ, उन्होंने भी कॉन्फिडेंस मोशन को जीत लिया था। इसके बाद तो लोकसभा में इतनी ज़बरदस्त बहुमत तुम्हारे मोदी जी के पास में है कि कभी कॉन्फिडेंस का तो सवाल ही नहीं पैदा होता है, है ना। और कॉन्फिडेंस आएगा भी तो ये इतने मजबूत इरादे वाले प्रधानमंत्री हैं कि उनका कोई बाल बाका अभी तक तो नहीं कोई कर पाया है, भविष्य में क्या होगा कोई नहीं कह सकता है, है ना, ऐसा।
नेक्स्ट दे रहा है कि division of the subject between the centre and the state. तो इसमें देखो ये आर्टिकल सेवन का जो विषय है तुमको मैंने बताया था, इसमें आ, आ, तीन लिस्ट का फॉर्मेशन हमारा किया गया है। यहाँ दिए हुए हैं, यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है और तीसरा है तुम्हारा कंकरेंट लिस्ट। तो यूनियन लिस्ट ऐसा होता है जिस पर केंद्र की जो हमारी सरकार होती है वही केवल कानून हमारी बना सकती है। जैसे में तुम्हारा इंपॉर्टेंट है railway, national highway, shipping, airways, foreign affairs, international contacts, UNO, metrology, army, air force, navy, वो सब साथ में ही आ जाएगा। Post of the telegrams, wireless, telephones, coinage, banking, currency और एंशियंट मॉन्यूमेंट्स। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर तुम इसको समझ सकते हो, जैसे कि तुम देखो कि राज्यों में रेलवे मंत्रालय हमारा नहीं होता है, है ना, राष्ट्रीय राजमार्ग मंत्रालय नहीं होता है, है ना। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि जो राज्यों में कोई मंत्री नहीं हमारे होते हैं वो केंद्र में के पास में केवल हमारा विषय होता है, वहाँ पर वो सरकार कानून बनाती है। स्टेट लिस्ट में है it contains about the twenty sixty six subject, है ना, on which the state government can make law. ऐसे छियासठ विषय हमारे राज्य की सरकारों के पास में सुरक्षित हमारी होती है, जो जिस पर केवल राज्य की सरकारें हमारा कानून बना सकती है। यानी कि मान लो कि चलो कि इसमें नीतीश जी हम बिहार में हमारे मुख्यमंत्री हैं, वो केवल कानून बना सकते हैं। जैसे पुलिस हो गए, प्रिजनर्स हो गए, law courts other than the supreme court and high court. Supreme court और हाई कोर्ट के अलावे लोअर कोर्ट का जो विषय हमारा है ये राज्य की सरकार है। जैसे अभी तुम्हारा पिछले दिनों तुम लोगों ने सुना होगा, ये ज़मीन सर्वे का जो काम बिहार में चल रहा है, इसका एरियल सर्वे कराने की बात हो रही है। पिछले दिनों जब ये बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विकास यात्रा पर बाहर निकले थे, हर एक ज़िला में बीस दिन पच्चीस दिन बिताते थे, दो दिन तीन दिन बिताते थे, वो पूरी यात्रा तुम्हारे दो तीन महीने की हमारी होती थी। तो वो खुद उन्होंने एक इंटरव्यू में बोला था कि ज़्यादातर जो ग्रामीण क्षेत्रों में विवाद है ना, वो ज़मीन को लेकर के तुम्हारा चल रहा था। तो उन्होंने एक ज़मीन सुधार के लिए एक अलग ही से कानून लाया कि एक उसका एरियल सर्वे कराया जाएगा और उसमें दी, उसमें दिया था कि म्यूटेशन जब तक नहीं है तब तक कोई भी व्यक्ति खरीद बिक्री कर ही नहीं सकता। अब इसमें होता क्या है कि मान लो कि ज़मीन का एक छोटा टुकड़ा है और घर में तीन परिवार हैं, पिताजी के देहांत होने के बाद में तीन भाइयों के बीच का वो ज़मीन तुम्हारा है। अब उसमें एक आदमी ज़मीन बेच दिया, अब जब दूसरा आदमी उसको बाउंड्री वगैरह कराने के लिए गया तो पता चला कि ना इसका म्यूटेशन हुआ है ना कुछ इस तरीके का हुआ है, तीसरा भाई भी उस पर दावा कर रहा है। तो उसमें म्यूटेशन हो जाने से होता क्या है ना कि उसके मालिकाना हक की जानकारी हो जाती है कि किस व्यक्ति के उसको मालिकाना हक है, कौन इसको ज़मीन बेच सकता है, खरीद सकता है। इसके बाद में एक और नया कानून तुम्हारा उसमें आया है कि आ, ये आ, अगर एक ही पिता के दो या तीन संतानें हैं और आपस में अगर आ, ये ज़मीन के बंटवारा का समझौता का जो एग्रीमेंट बनाना होता है तो उसमें बहुत मिनिमम कॉस्ट में तुमको ये काम हो जाएगा, है ना। और उसके लिए जो खेसरा खतियान जो नक्शा वगैरह होता है हमारा, ये ऑनलाइन उपलब्ध है। जिससे पहले पटना में ही केवल उपलब्ध होता था, अब सुनने में आ रहा है कि दिल्ली वगैरह चाहे पूरे देश के किसी भी कोने में इंटरनेट के माध्यम से तुम अपने ज़मीन का जो सर्वे वगैरह होने के बाद में जो रिपोर्ट आया है उसको तुम निकाल सकते हो। इससे बहुत ज़्यादा सहूलियत बढ़ी है। तो ये हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के नीचे का जो विषय है, लोअर कोर्ट्स का जो मैटर है हमारा, वो राज्य सरकार इस पर हमारी फैसला लेती है। इसके बाद में नेक्स्ट है हॉस्पिटल का। तो हॉस्पिटल तो नो डाउट केवल राज्य का ही नहीं है, केंद्र का भी विषय है। सैनिटेशन का, कैटल हेल्थ, मवेशियों के लिए जो उपचार की व्यवस्था हमारी होती है। ये देखो, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर है, जो पिछले दिनों चर्चा का एक विषय बना हुआ था। यहाँ पर देखो सेवन नंबर में तुमको एग्रीकल्चर दिए हुए हैं। जैसे कभी तुम्हारा कृषि बिल जो आया है, इसमें बिहार के ही एक राजनीतिक पार्टी है, लालू यादव की पार्टी आरजेडी, और कुछ ऐसे और भी राजनीतिक पार्टियाँ देश के अंदर में है। इसके वैधता को मतलब चुनौती देने की बात हो रही है कि कृषि जो है राज्य सरकार का विषय है, तो इस पर कृषि बिल जो बार बार हो रहा है ये केंद्र कैसे बना लेती है। तो मैंने तुमको इस पर बताया था कि अगर मैं तो एक टीचर हूँ, लेकिन जो एक अच्छे कानून के जानकार होंगे ना, उनको इस बात की अच्छी जानकारी होगी कि देखो, कोई भी अगर ट्रेड एंड कॉमर्स के लिहाज से देश के किसी भी विषय पर अगर सरकार सहमति बनाना चाहती है हमारी, तो केंद्र की सरकार राज्य के विषयों पर भी ना कानून हमारी बना सकती है। तो हालाँकि देखो, ऐसा नहीं है कि राजनीतिक पार्टियों में जैसे आरजेडी या तमाम प्रकार के ऐसे जो राजनीतिक पार्टियों के लोग जो उसकी वैधता को चुनौती देने के लिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ में गए हैं, तो उनको नॉलेज नहीं है। ये केवल और केवल हमारा बिल को लटकाना है और देश में एक गलत मैसेज पैदा करना है, है ना। तो ये बिल्कुल बिल तुम्हारा सही सलामत है और इसकी वैधता पर कहीं कोई प्रश्न चिन्ह नहीं है। केंद्र की सरकार जो है व्यवसायीकरण के लिहाज से और उसके व्यापार से किसी भी विषय को प्राइमरी और सेकेंडरी क्षेत्र को भी हमारा जोड़ सकती है। इसके बाद में नेक्स्ट रोड है। रोड में तुम लोग देखोगे बिहार में जो रोड एनएच का नहीं, नेशनल हाईवे नहीं, स्टेट हाईवे जिसको हम लोग कहते हैं, एसएच कहते हैं। एसएच के अलावा तुम्हारा जो डिस्ट्रिक्ट स्टेट हाईवे के अलावा तुम्हारा डिस्ट्रिक्ट से जो रोड बनती है, निकलती है उसको। इसके बाद में ग्रामीण क्षेत्रों में तुम्हारा कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए सर्विस रोड बनाना, पुल पुलिया बनाना, ओवरब्रिज वगैरह कन्वर्ट बनाना, ये सब हमारा राज्य का विषय है और इस पर बहुत ज़्यादा काम बिहार में हुआ है। इसकी पूरी बानगी पूरे देश में मतलब दी जाती है। बहुत सारे दूसरे राज्यों के भी एक्सपर्ट आते हैं बिहार में स्टडी करने के लिए। नीतीश कुमार को एक तरीके के विकास पुरुष में, खास करके इंफ्रा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में इसी पटना में ही तुम देख सकते हो। पटना में दस साल पहले की स्थिति और अभी वर्तमान की स्थिति में इतनी ज़्यादा फ्लाईओवर का जाल बिछा हुआ है, इतनी अच्छी सड़कें, सर्विस रोड ग्रामीण क्षेत्रों में भी तुम देखो। इनका एम्बिशन है कि किशनगंज से पटना, सबसे दूर इलाका बिहार के राजधानी पटना से तुम्हारा है, वो पाँच घंटे के अंदर में जोड़ देना है। और हर पाँच सौ लोगों की बसावट वाले टोले और मोहल्ले को ना लिंक रोड से जोड़ना है। तो ये रोड की प्राथमिकता शुरू से इनकी रही है। और अभी वर्तमान में तुम्हारा हर घर नल का जल, अब इस बार उससे सात नीचे में शामिल किया गया है कि हर खेत को सिंचाई का जल उपलब्ध कराने की बात उसमें की जा रही है। उसमें रोज़गार सृजन और भी सारी बातें हुई थी हमारी। तो ये मिला जुला करके ठीक ठाक ही काम कर रहे हैं। इसके बाद में फॉरेस्ट का विषय जो है हमारा स्टेट का विषय है। इसके बाद में इरिगेशन का, वही सिंचाई वाला है तुम्हारा, फिशरी इंडस्ट्रीज। फिशरी में तुम्हें जान करके आश्चर्य होगा, इस पर बहुत सारे कंट्राडिक्शन है नॉन वेज का वेज का, लेकिन तुम्हें पता होना चाहिए कि मेडिकल साइंस के अकॉर्डिंगली, अब आध्यात्मिक दृष्टिकोण से, पूजा पाठ के दृष्टिकोण से देखा जाए तो नॉन वेज वेज पर विवाद हो सकते हैं हमारे, लेकिन साइंटिफिकल अप्रोच से देखा जाए तो फ़िश तुम्हारे डाइट का एक इम्पोर्टेंट ये तुम्हारा ग्रेन माना, फूड माना जाए, आइटम माना जाए। और ये पहले आंध्रा से सप्लाई होती थी बिहार में, है ना, फिशरी। लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पशु और मत्स्य संसाधन विकास को इतना ज़्यादा बढ़ावा दिया कि रिकॉर्ड उत्पादन बिहार में तुम्हारा मछली का हो रहा है। उत्तरी बिहार के बारे में तुम्हें पता होगा कि तीन महीने चार महीने फ्लड में वो तुम्हारा घिरा रहता है, चाहे ऐसी संभावनाएं हैं जल वगैरह के ये स्टोरेज करने की। तो इसको कहते हैं ना कि आपदा को अवसर में बदलना। तो सरकार ने एक इस मिशन को लाया और फिशरी में बहुत सारे अनुदान ग्रांट वगैरह दिया गया बिहार में, और इसका रिजल्ट दिखा कि जो हम आंध्रा से सप्लाई हमारे यहाँ आती थी, अब बिहार से ना ये इतना प्रोडक्शन होता है कि अदर राज्यों को भी हम लोग सप्लाई कर रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और तुम्हें पता होना चाहिए कि ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले मास पॉपुलेशन हमारी होती है जो खास करके इसको बड़ी चाव से अपने डाइट में शामिल करती है, और जो लोग प्रोडक्शन करेंगे तो एक ठीक ठाक बजट में उनको ये उपलब्ध हो भी पाएगा। एनिमल हस्बेंड्री का, पशुपालन का और उससे दुग्ध उत्पादन वगैरह का जो हमारा विषय है, ये राज्य का विषय है। नेक्स्ट है कंकरेंट लिस्ट का, in contents about the forty seven subject on which both of the parliament and the state legislative can make laws, but the law passed by the union legislature parliament on the three subjects shall prevail over those please passed by the state legislature. The important subject included, इसमें कंकरेंट लिस्ट में जो विषय हमारा, इसमें देखो दोनों बना सकते हैं कानून, लेकिन उसमें अगर प्रभावी हमारा केंद्र का कानून अगर ज़्यादा है तो केंद्र वाला को ना इम्प्लीमेंट किया जाता है। जिसमें तुम्हारा मैरिज है, मैरिज पर तुम्हारा कानून बनाने का दोनों बना सकते हैं। मेडिकल प्रोफेशंस में joint family, other professions, books, newspaper, trade union, labour welfare, factories, religious endowments और civil and criminal procedures and electricity, इस पर हमारा कानून बन सकता है। अब देखो इसमें एग्जाम्पल के तौर पर ये पहला कहीं केवल समझ लो तो तुम्हें पता चल जाएगा। इसमें एजुकेशन वगैरह भी शामिल है, कंकरेंट लिस्ट में हेल्थ का भी विषय तुम्हारा शामिल है। मेडिकल प्रोफेशन वही तुम्हारा हेल्थ से ही जुड़ा तुम्हारा हो गया। तो मेडिकल प्रोफेशन में भी मैंने तुमको बताया था ना, कोरोना के साथ में जैसे चमकी बुखार वाली कंडीशन हमारी हुई थी, तो लोकल बेस पर भी ना बहुत सारे ऐसे बीमारियाँ हमारी ये हो जाती है, इंसेफ्लाइटिस की जो बीमारी, मस्तिष्क बुखार तुम्हारा उत्तर प्रदेश वगैरह रीजन में तुमको देखने को मिलता है, तो उससे पूरा केंद्र थोड़ा ना प्रभावित है, पूरा देश थोड़ी ना प्रभावित होता है। तो वहाँ पर केंद्र की सरकार एक गाइडलाइन लेकर के आती है, कानून लेकर के आती है, लेकिन रीजनल क्षेत्रों में अलग प्रकार की समस्याओं के लिए राज्य सरकार स्वतंत्र है उस पर कानून बनाने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। आप देखो मैरिज वाले कंडीशंस में ही तुम्हारा है, जैसे कि देश में कानून तुम्हारा ऑलरेडी चला आ रहा है, जो इंडियन एक्ट है, जो मैरिज इंडियन एक्ट हमारा है, जिसमें शादी की उम्र को निर्धारित किया गया है। इसके बाद में इसमें नागरिक संहिता हमारा कहता है कि एक बार में एक शादी ही वैलिड हमारी होती है। लेकिन इसी देश में तुम देखोगे कि जो पर्सनल लॉ बोर्ड का मैटर है, जिसमें तुम्हारा एक साथ चार शादियाँ, जिसको पॉलीगेमीज हम लोग कहते हैं हिंदुओं में, वो वैलिड मान ली जाती है। तो पर्सनल लॉ बोर्ड के अकॉर्डिंगली पूरे देश में एक ऐसा भी पैरेलल कानून तुम्हारा चल रहा है देश में। वो लोग कह रहे हैं कि अगर पर्सनल लॉ बोर्ड को समाप्त कर दिया जाता है या उसके जो विवाह अधिकारों को अगर समाप्त किया जाता है तो उससे धर्म तुम्हारा प्रभावित होता है, यानी कि आर्टिकल 25 प्रभावित होता है। इसी पर तुम्हारा तीन तलाक का मैटर तुम्हारा है, या पॉलीगेमीज को ख़त्म करना और जनसंख्या को नियंत्रित करने की जो हमारी बात हो रही है, जिसमें खास करके कंट्राडिक्शन सीधे तौर पर सरकार और मुस्लिम कम्युनिटी के लोगों के बीच में हो रही है। इसके बाद में तुम देखोगे कि ईसाइयों में एक तुम्हारा है निबंधन की व्यवस्था, जिसको कोर्ट मैरिज भी हम लोग कहते हैं, उसमें फोर्टी फाइव डेज़ का तुम्हारा रहता है, यानी कि वो एक तरीके का सोचो कि लिव इन रिलेशनशिप है। तो लिव इन रिलेशनशिप तो ऐसे मान्यता भी भारत सरकार की तरफ से मिल चुका है, केंद्र में ऐसी कानून बन चुकी है कि कोई भी एडल्ट व्यक्ति सहमति से अगर एक छत के नीचे एक रूम में अगर रहता है तो उसमें कोई आपत्ति नहीं है हमारा। इसके अलावा एक अलग प्रकार की तुम्हारी केंद्र पर ही तुमको देखने को मिलेगा, जो ईसाइयों का ऐसा है कि फोर्टी फाइव डेज़ के बाद में उनका वो ये वैलिड शादी माना जाएगा कोर्ट की सहमति के बाद में। इसके बाद में एक और भी है तुम्हारा, मुस्लिम कम्युनिटीज़ जैसा ही स्थिति तुम्हारी ट्राइबल कम्युनिटीज़ में भी हमारी होती है। ट्राइबल ट्राइबल कम्युनिटीज़ में गोटुल उटुल का नाम एक आता है तुम्हारा, जिसमें एक तरीके का चाइल्ड मैरिज कहोगे तुम्हारा होता है, अंडर सिक्सटीन एज, सोलह साल से भी कम उम्र के बच्चे, तेरह से सोलह साल की उम्र के बच्चे, गोटुल एक जुआगृह तरह हमारा होता है, वहाँ पर प्री मैरिटल रिलेशन उनका शादी से पूर्व उनको एक अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करने के लिए लिविंग जैसा ही हमारा मैटर होता है। तो वो आदिवासियों के भी कानून तुम्हारा जनरल कानून के संदर्भ में देखा जाए तो आड़े आता है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड में एक साथ चार शादियों को वैलिड बताया जा रहा है और ट्राइबल कम्युनिटी तुम्हारी एक साथ में मोर देन फोर की भी बात उसमें होती है, उसमें ज़्यादा तक भी बातें होती है। तो ये डिपेंड करता है, आप जिससे समझो कि केंद्र में जो कानून हमारा है मैरिज को लेकर के, शादी विवाह को लेकर के, तो पूरे देश में एक सामान्य रूप से लागू है। आप बिहार और झारखंड में ही आप अंतर देख सकते हैं। एक तरफ बिहार तुम्हारे मेन स्ट्रीम का विषय है, सब्जेक्ट ये तुम्हारा स्टेट है, दूसरी तरफ झारखंड फुली ट्राइबल है। तो वहाँ जो इशूज़ हैं हमारे आदिवासियों का, पॉलीगेमीज का, इवन चाइल्ड मैरिज का, बिहार में तो चाइल्ड मैरिज बैन बैन है। इस पर अगर कोई भी व्यक्ति अगर बाल विवाह करता है या बाल विवाह कराने का अगर प्रमोशन की बातें करता है तो तुमको जेल हो सकता है उसकी। लेकिन यही अगर वो ट्राइबल अपने रिचुअल्स यानी कि रीति रिवाजों का अगर हवाला दे करके इस चीज़ को करते हैं तो वहाँ पर सरकार उसके लिए फ्लेक्सिबल व्यवस्था लाएगी। एक से ज़्यादा शादियों को वैलिडिटी प्रदान करने के लिए केंद्र की सरकारों में शिथिलता लाने के लिए राज्य सरकार उस पर विषय हमारा बना सकती है। इस पर मतलब ये कानून नहीं चल सकता है। या धार्मिक दृष्टिकोण से मैंने मुसलमानों की बातें कही या ईसाइयों की जो बातें कही, केंद्रीय उस पर फैसला ले सकती है। जैसे गोवा तुम्हारा क्रिश्चियन कम्युनिटीज़ का तुम्हारा स्टेट है, उसमें ज़्यादा संख्या में लोग वहाँ पर तुमको मिलेंगे। कहीं मुसलमानों की संख्या बहुत ज़्यादा है, है ना। तो ऐसे ये करके हमारा चलता है। इस तरीके की व्यवस्थाओं में हमारी सरकार होती है। तो दो चीज़ों से, हेल्थ से और एजुकेशन का भी विषय मैं साथ में जोड़ दे रहा हूँ। एजुकेशन में जैसे तुम्हारा देखो कि बिहार में एक अलग अपना बोर्ड है जहाँ पर इंग्लिश इसेंशियल हमारा नहीं है, लेकिन अगर तुम्हारा ये केंद्र के वही सीबीएसई बोर्ड में देखो तो इंग्लिश अनिवार्य तुम्हारा है। इसी तरीके से आप साउथ इंडिया की तरफ में जाएंगे तो वहाँ भी एक रीजनल भाषा की मान्यता दी जाती है, इंग्लिश वगैरह पर उतनी तवज्जो जोड़ नहीं दी जाती है। हिंदी में राष्ट्रभाषा होने के कारण वो रख रखा जाता है विषय, पास करने की अनिवार्यता हमारी रहती है। तो अलग अलग बोर्ड अलग अलग करिकुलम और अलग अलग सिलेबस के साथ पैरेलल हमारा रन कर सकता है। लेकिन इस पर भी समान शिक्षा प्रणाली यानी कि पैरेलल में तुम्हारा जैसे कि सिटीजनशिप एक्ट में आगे भविष्य में जो ये मैरिज का विषय मैंने बताया, हेल्थ एंड हॉस्पिटलिटी के अलावा तुम्हारा ये एजुकेशन वाला विषय जो है, अगर समान शिक्षा प्रणाली की बातें की जा रही है, जो नई शिक्षा नीति में रिकमेंडेशन दिया भी गया है ऐसा कस्तूरी रंगन के रिपोर्ट में कि देश में एक समान शिक्षा प्रणाली लागू की जाए, तो यहाँ पर राज्य जो का जो एक डिस्पैरिटीज देखने को मिलती है अलग या डिफ्रेंशिएस डिफ्रेंशिएट फैक्टर्स तुमको देखने को मिलते हैं हमारे डिफरेंट डिफरेंट फैक्टर, तो उसको अगर एक यूनिफिकेट करके ना लाने का प्रयास अगर केंद्र की सरकार करती है तो इस पर भी वो कानून हमारी बना सकती है। और दोनों में डिस्प्यूट मैटर में जो केंद्र का जो हमारा कानून होता है वो ज़्यादा प्रभावी हमारा माना जाता है। इस तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट का जो हमारा लेजिस्लेटिव फॉर्म होता है, लोकसभा होता है और राज्यसभा होता है। जैसे एज अ लेजिस्लेटिव जो फॉर्मेशंस में हमारे प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं हमारे, वो लोकसभा के मेंबर भी हैं, बनारस से जीत करके गए हैं, वो राज्यसभा से भी हमारे हो सकते हैं। लेकिन उसी में जो एग्जीक्यूट करने का जो पावर हमारा होता है वो सभी सदस्यों के पास में नहीं होता है। उसमें एग्जीक्यूटिव में तुम्हारे प्रेसिडेंट तो हेड है, चूँकि उनके बिना मुहर और बिना पैड का तो काम चलेगा। जैसे पिछले सालों तुम लोगों ने, पिछले क्लासेज में तुम लोगों ने सेवन क्लास में तुम लोगों को मैंने पढ़ाया था तो ये बात बताया था वहाँ पर। यहाँ गवर्नर बिहार में से हो जाते हैं। इसके बाद में वाइस प्रेसिडेंट उसके अंग माने जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर माने जाते हैं और कैबिनेट ऑफ काउंसिल, ये हमारे टेम्प्रोरी एग्जीक्यूटिव का पार्ट हमारे होते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट तुम्हारे कैबिनेट मिनिस्टर, उसी को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। आ, इसको देख लो, बड़ा चुकी है। कैबिनेट है, minister of state and deputy ministers हमारे होते हैं। और इसमें मैंने लास्ट में तुमको क्लास सेवन में बताया था ब्यूरोक्रेसी को, यहाँ पर भी जो Indian public service commission UPSC से चुन करके जो आते हैं हमारे, या सेंट्रल एसएससी के माध्यम से जो कर्मचारियों की नियुक्ति हमारी होती है, जिसमें तुम्हारा income tax, CBI inspector, tax assistant, general clerk, LDC और एडीसी क्लर्क हमारे हो गए। और इंडियन पब्लिक सर्विस कमीशन से जो स्टाफ चुन करके आते हैं, जो टॉप क्लास ब्यूरोक्रेट होते हैं, जिसमें आईएएस होते हैं, Indian administrative service, Indian police service, Indian engineering service, Indian foreign service, Indian forest service, बहुत सारे ऐसे हैं। तो उसमें जो चुन करके आते हैं हमारे, जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट वगैरह बनते हैं या एम्बेसी संभालते हैं, एम्बेसडर बनते हैं हमारे, ये सब हमारे एग्जीक्यूटिव के हिस्सा हैं, ठीक है। और कानून बनाने का, उसको डिजॉल्व करने का, इम्प्लीमेंट करने के लिए जो कानूनी पूरी कंप्लीट प्रक्रिया हमारी होती है, वो लेजिस्लेशन का हिस्सा जो राज्यों में भी हमारा होता है। जिस राज्य में तुम्हारा बाइकैमरल में लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है, उसी तरीके से केंद्रों में जो हमारी हायर असेंबली राज्यसभा होती है और लोकसभा में हमारे एम पीज होते हैं। यहाँ गलत से एम एल एज दे दिया है, एम एल एज नहीं होते, ये भी एम पीज ही होते हैं, मतलब जो ये है वही यहाँ पर भी है। ये प्राइवेट पब्लिकेशन के कुछ कुछ फॉल्ट हमारे होते हैं, इसको लेकर के कन्फ्यूजन आप लोगों का नहीं होना चाहिए। तो आज के क्लास में बस इतना ही है बाबू, इसको देखिए समझिए और इस तरीके से चैप्टर आपका समाप्त हो गया। और चूँकि साल के लास्ट में हम लोग मिल रहे हैं, अंतिम दिनों में हम लोग मिल रहे हैं, तो मेरी पूरी शुभकामनाएं हैं। 2020 तो बहुत अच्छा नहीं बीता है, लेकिन एक उम्मीद है, आशाएं होती है जीवन का, उसके आधार पर हम लोग तय करें कि आने वाला समय हम सभी के लिए काफ़ी अच्छा हो। तो wish you all the best and happy new year to all of you in advance. मैं अलग से आपको शुभकामनाएं दे दे रहा हूँ। और इसके साथ ही ये आप जो तो दो तीन दिनों की शायद संभवतः छुट्टी होने वाली है, चार तारीख से फिर अगेन हम लोग का चालू होगा, तो इसका फेयर वर्क कंप्लीट कर लेना है और ऑब्जेक्टिव बुक में बना लेना है, ये इतना करना है। तो इसको देखो समझो, यदि समस्या आती है तो बात करो, ठीक है बाबू, ओके।